Hello student, this is Shweta Chaudhary and welcome back my ICL classes. कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे। तो हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था? पिछली क्लास में हमने लाइंस के बारे में पढ़े थे, लेकिन वो है मैथ्स से रिलेटेड। और आज जो हम पढ़ेंगे, आज जो मेरी वीडियो है ये ये किससे रिलेटेड है? ये है इंग्लिश से रिलेटेड। जो सो आपके मोबाइल की स्क्रीन पे क्या आ रहा है? एन ओ यू एन, क्या लिखा आ रहा है? noun. तो हम इसको क्या पढ़ते हैं? एन ओ यू एन, क्या पढ़ते हैं इसको? noun. ओके, noun पढ़ते हैं। तो noun का मतलब क्या होता है, noun में क्या-क्या चीजें आती हैं, ये आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, तो आप मेरी इस वीडियो तक एंड तक बने रहिएगा। अगर आप मेरी ये वीडियो पहली बार देख रहे हो, अपने चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हो, तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। And let's start this video. Okay, so noun क्या होता है? अभी मैं आपको एक छोटी सी डेफिनेशन, अगर मैं कहूँ कि अगर आपसे कोई पूछता है कि noun क्या होता है, सिर्फ दो वर्ड में बताइए, तो आप सिर्फ इतना बोल सकते हो कि जो noun है, noun क्या है, एक नेमिंग वर्ड है। Noun is a naming word. क्या बोल सकते हो आप? Noun is a naming word. Okay, that's a simple कि अगर आपसे कोई पूछे कि एक शब्द में बता दो जिससे हमें उसके बारे में, noun के बारे में हिंट मिल जाए, तो आप क्या बोल सकते हो बच्चा? Noun is a naming word. ठीक है, अब हम नेक्स्ट चलते हैं। noun में हम क्या-क्या चीजें पढ़ने वाले हैं, ये आज के बारे में, ये जो है पूरा चार्ट हमारा, इसी के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, जिसके ऊपर noun की डेफिनेशन है ये वही है। लेकिन मैं आपको क्या, पहले आपको सही से इसके बारे में बता देती हूँ ये चीजें होती क्या हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे अगर noun की बात करें तो noun में हमें सबसे पहले ये चीजें पढ़ने को मिलती हैं। क्या? सबसे पहले हमें मिलता है पर्सन, दूसरा हमें देखने को मिलता है प्लेस, तीसरा मिलता है हमें थिंग। अभी मैं आपको इस चीजों के मतलब भी बताऊंगी ये होते क्या है। फोर्थ इज एनिमल. ठीक है, हमें noun की डेफिनेशन में ये चार वर्ड देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पर्सन। क्या है पर्सन? पर्सन मीन्स होता है व्यक्ति, जो भी, जो भी व्यक्ति।
यहाँ पर पढ़ते हैं पर्सन। अब मैं आपसे ये कहूँ कि पर्सन को कुछ शब्दों में ऐसे ही डिफाइन कर दीजिए कि क्या होता है, पूरा डेफिनेशन देने की जरूरत ही नहीं है। तो पर्सन को अगर हमें किसी को बताना है कि पर्सन क्या होता है, पर्स-, पर्सन को हम हिंदी में व्यक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यक्ति कहते हैं। दूसरा, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि पर्सन को आप डिफाइन कीजिए कि पर्सन क्या होता है, तो आप क्या कह सकते हो? Whoever look like you, जो भी चीज आपकी तरह दिखाई देती है, बिल्कुल आपकी तरह दिखाई देती है, वो होता है पर्सन। आपको रास्ते में कौन-कौन मिलता है बताओ? आप स्कूल जाते हो, मार्केट जाते हो, घूमने जाते हो, नानी के घर जाते हो, कौन दिखाई देता है? व्यक्ति दिखाई देते हैं। आपकी तरह ही जो दिखाई देते हैं उनको क्या कहते हैं? पर्सन कहते हैं। जैसे कि आपकी मम्मी पापा, आपके फ्रेंड्स, तो उन्हें क्या कहते हैं हम? उन्हें कहते हैं पर्सन, जो आपकी तरह दिखाई देते हैं। ठीक है, हम एक, एक दो एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे कि टीचर। टीचर जो होती है वो आपकी तरह ही रहती है, है ना? आपकी तरह बोलती है, आपकी तरह ही खाना खाती है, आपकी तरह ही समझती है। ठीक है, अ गर्ल, एक लड़की भी आपकी तरह ही दिखाई देती है, है ना? सेकेंड इज, हमने पढ़ा था प्लेस। क्या पढ़ा था हमने? प्लेस। प्लेस मतलब क्या होता है? कोई भी जगह, कोई भी जगह। अगर हम बात करें जगह तो आपकी कोई सी भी हो सकती है। आपका घर हो सकता है, आपका स्कूल हो सकता है, ट्यूशन हो सकता है, है ना, पार्क हो सकता है। तो उन्हीं जगहों को क्या कहते हैं हम इंग्लिश में? प्लेस कहते हैं। जहां पर आप जाते हो, कहीं भी जा सकते हो आप, है ना, तो उसको ही प्लेस कहते हैं। जैसे कि आपका स्कूल हो गया, आप स्कूल डेली जाते हो। सेकेंड इज ताजमहल। आप में से कुछ बच्चों को शायद ताजमहल के बारे में पता होगा और कुछों को नहीं पता होगा। तो ये जो ताजमहल है ये क्या कहलाएगा? प्लेस कहलाएगा। ठीक है। थर्ड इज हमारी आती है थिंग्स। अब आपको ये सबसे ज्यादा समझने की चीज है कि थिंग होता क्या है। थिंग, थिंग मीन्स क्या होता है? Things that do not breathe. मतलब क्या है? जो चीजें, जो भी आपके सामने चीज रखी हुई है जो सांस नहीं लेती, जिनको मारने पर, जिनको तोड़ने पर क्या नहीं होता, दर्द नहीं होता, ब्लड नहीं निकलता। ठीक है, जो सांस नहीं ले, जो सांस नहीं ले सकती वो कौन-कौन सी चीज हो सकती है?
जैसे कि आपकी कैप, ऐसी चीजें जो आप जब तक सहारा नहीं देंगे वो चीजें वहां से अपनी जगह से नहीं हिल सकती। जैसे कि कैप, पेंसिल, पेंसिल को आप तोड़ भी दोगे तो उसमें से ब्लड नहीं निकलेगा, वो चिल्लाएगी नहीं, वो रोएगी नहीं। तो ऐसी चीजें जिन जो सांस नहीं ले सकती, ब्रीथ मतलब कि क्या होता है, जो सांस नहीं ले सकते, वो चीजें जो सांस नहीं ले, ले सकते, वो कौन कौन सी चीजें हो सकती हैं? आपकी चेयर हो सकती है, नोटबुक हो सकती है, पेंसिल हो सकती है, टेबल हो सकती है, चेयर हो सकती है, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। तो हमने यहाँ पर एग्जाम्पल कौन सा लिया? कैप का ले लिया और पेंसिल का ले लिया, ठीक है। Next is animal. Animal को मुझे डिफाइन करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ओके, एनिमल्स तो आप सभी को पता है, हिंदी में हम इनको बोलते हैं जानवर। ये क्या है? ये लायन है और ये क्या है? ये डियर है। आगे हम आ जाते हैं अपनी डेफिनेशन पर। किसकी डेफिनेशन? हम क्या पढ़ रहे हैं? noun पढ़ रहे हैं। तो हम अपनी डेफिनेशन को अब सही से डिफाइन कर सकते हैं। अब हम अपनी noun की डेफिनेशन को सही से बोल सकते हैं, क्योंकि आपको noun के जो पार्ट्स थे, जो noun की डेफिनेशन के पार्ट्स थे, वो आपको समझ में आ गए हैं। तो क्या है definition? A noun is name of a person, place, thing and animal. अगर हम हिन-, इसको हिंदी में ट्रांसलेट किया जाए तो ये क्या होगा कि किसी भी पर्सन, प्लेस, थिंग, एनिमल, मतलब पर्सन मतलब मैंने क्या बताया था, व्यक्ति। किसी भी पर्सन, प्लेस मतलब की जगह, थिंग मतलब कि कोई भी चीज जो सांस नहीं लेती, और एनिमल जो जहां पर भी इनका नाम आ जाता है उसको क्या बोलते हैं? noun बोलते हैं। noun को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? संज्ञा बोलते हैं। तो जहां पर पर्सन का, प्लेस का, एनिमल का, थिंग का नाम आ जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? noun बोलते हैं। That is simple. A noun is name of a person, place, thing, animal. That's cool. अब है आपकी बारी, लेकिन उससे पहले मैं आपको दोबारा से रिपीट करा देती हूँ कि हमने आज क्या-क्या पढ़ा है।
ओके, noun. noun क्या है? noun एक नेमिंग वर्ड है, ठीक है। noun क्या है? नेमिंग वर्ड है। सेकंड, noun की, noun की डेफिनेशन में किन किन चीजों को हमें देखने को मिलता है? हमें मिलते हैं person, place, thing and animal. Person मतलब कि व्यक्ति जो आपकी तरह ही दिखाई देता है। पर्सन मतलब कि व्यक्ति जो आपकी तरह ही दि-, बिल्कुल बिल्कुल आपकी तरह दिखाई देता है, है ना। जैसे आपके फ्रेंड्स हो गए, टीचर हो गई, आपकी मम्मा पापा, ग्रैंडफादर, ग्रैंडमदर, जो भी आपकी तरह दिखाई देता है। अगर सेकंड हमने पढ़ा था जगह, यानी कि प्लेस। प्लेस मतलब कि कहीं भी आप जाते हो उस जगह को हम इंग्लिश में प्लेस बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि स्कूल, ताजमहल और भी कई सारी जगह हैं। तीसरा हमने पढ़ा था थिंग। तीसरी हमने क्या पढ़ा था? थिंग, जो सांस नहीं ले सकती, जिन, जिनको चोट लगने पर खून भी नहीं निकलता, उनको क्या कहते हैं? थिंग। एग्जाम्पल हमने क्या क्या लिया था? एग्जाम्पल लिया था हमने कैप और पेंसिल। आगे है एनिमल्स। एनिमल्स को हम हिंदी में जानवर कहते हैं। एनिमल्स जो है हमें जंगलों में भी देखने को मिल जाते हैं, घरों में भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि जो कि कैट, डॉग, ये सारी चीजें हमें, ये सारे एनिमल्स हमें क्या मिल जाते हैं? घरों में या फिर घर के बाहर देखने को आराम से मिल जाते हैं। लेकिन जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, यानी कि जैसे कि लायन, डियर, ये हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? ये हमें जंगलों में ही देखने को मिलते हैं। आगे है हमारी डेफिनेशन ऑफ, ये आपकी डेफिनेशन है जिसको आपको याद करना है। A noun is name of a person, place, animal, things. ठीक है, आगे आपके लिए होमवर्क है। ओके, सो ये आपके लिए होमवर्क है कि आपको कितना आया है आप बता, आपको बताना है। ओके, सो यहाँ पर मैंने कुछ पिक्चर्स रखी हुई हैं और सामने मैंने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। आपको क्या करना है, पिक्चर्स देखनी है और जो सही चीज है, जो हमने पहले पढ़ा हुआ है ना, उस पर सर्कल करना है। ठीक है, जैसे मैं आपको एक करके दिखा देती हूँ।
ये कौन है? ये एक डॉक्टर है जो हमारी तरह दिखाई दे रहा है। तो इसको हम क्या कहेंगे? एनिमल्स कहेंगे या पर्सन कहेंगे या थिंग बोलेंगे? तो हम इसको बोलेंगे पर्सन। हमने यहाँ पर सर्कल कर दिया। सेकेंड इज एलिफेंट। एलिफेंट क्या होता है? एनिमल होता है, प्लेस होता है या पर्सन होता है? तो आपको बताना है कि जो पर्सन है वो तो हमारी तरह दिखाई देते हैं, लेकिन जो प्लेस है वो क्या होती है? वो एक जगह होती है। और जो एनिमल हो, जो एलिफेंट है, ये क्या, क्या कहलाएगा? ये हमारा एनिमल में गिना जाएगा। तो हम इसको सर्कल कर देंगे। आगे आपको बताना है कि इस पिक्चर को देखकर हमें क्या लग रहा है कि ये पिक्चर क्या है। ये एक चेयर है, तो ये चेयर जो है ये क्या कहलाएगी? पर्सन, प्लेस या थिंग? पर्सन को, पर्सन क्या होता है? जो हमारी तरह दिखाई देता है। प्लेस जो होती है किसी जगह को कहते हैं। और थिंग क्या होती है? जिसको, जो सांस नहीं लेती। थिंग क्या होती है? जो सांस नहीं लेती। तो जो चेयर होती है वो सांस लेती है क्या? बताओ। नहीं, बिल्कुल सही। जो थिंग होती है वो सांस नहीं लेती। तो हम इसको सर्कल कर देंगे। जो चीज हमारी सही है पिक्चर को देखकर हमें उसमें सर्कल करना है। आगे है, ये क्या है भाई? ये लाल किला है, रेड फोर्ट। तो ये हमें बताना है कि ये क्या है, ये एनिमल है, पर्सन है या प्लेस है। तो ये आपके लिए होमवर्क है। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि ये सबसे लास्ट वाला ये क्या है, ठीक है। तो आपको इन तीनों चीज़ों में से, चीज़ों में से चूज करना है और बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो वीडियो है वो फिनिश हो गई है। आई होपली आपको ये बहुत ही अच्छी लगी होगी और आपको समझ में भी आ गई होगी। नहीं समझ में आई है एक बार फिर से वीडियो देख लो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कैसी लगी, यूज़ की थी या नहीं थी। और जो हम, मैंने आपको लास्ट में एक होमवर्क दिया है वो ज़रूर कमेंट में ज़रूर बताना, उसका राइट आंसर क्या होगा। For watching my video.